ग्वालियर में मंगलवार स्कूल की छुट्टी के बाद बच्चों को लेकर जा रही पल्स वैली स्कूल की बस मांडरे वाली माता मंदिर के पास पलट गई। बस पलटने से दो बच्चों की हालत गंभीर बताई जा रही है। बस में करीब अड़तीस बच्चे सवार थे, जिन्हें आसपास के लोगों ने बाहर निकालकर अस्पताल भेजा।
बस हादसे की सूचना मिलते ही मौके पर एएसपी क्राइम राजेश डंडोतिया भी पहुँचे। बताया कि सिथोली स्थित पल्स वैली स्कूल की एक बजकर दस मिनट पर छुट्टी हुई थी। स्कूल से बस अड़तीस बच्चों को लेकर निकली थी। बस कैंसर हॉस्पिटल होते हुए मांडरे की माता के पास ढलान से उतर रही थी कि तभी सामने से नर्सिंग छात्राओं का समूह निकल रहा था। इसी दौरान कुछ नर्सिंग छात्राएँ बस के आगे से अचानक निकली। नर्सिंग छात्राओं को बचाने के लिए ड्राइवर ने बस को साइड में लिया, लेकिन सड़क के किनारे पत्थर व मिट्टी की एक दीवार थी, जिस पर बस चढ़ गई और पलट गई। बस पलटने के बाद उसमें कई बच्चे फंसे हुए थे। तब आसपास के लोगों ने दौड़कर बच्चों को बचाना शुरू किया। आसपास के लोगों ने ही सभी बच्चों को बस से निकाल लिया। फिलहाल सभी घायलों को अस्पताल में इलाज जारी है। वहीं पुलिस बस चालक के खिलाफ मामला दर्ज कर तलाश में जुटी है।